ये वीडियो सोचल मीडिया पे अभी इतना ज्यादा वाइल हो रहा है, फ़नी बहुत लगेगा आपको देखने में पर लेकिन इसके पीछे आर उतना ही एक डीप मैसेज चुप है, इस वीडियो को देखने के बाद आपसे मैं सिरफ दो सवाल पूछना चाहूंगा अब आपसे मेरा पहला कोशन ये है कि मान लो इस लड़के के पास कैमरा नहीं होता, तो ये पूरी सिचूर्शन कैसी होती, आस पास के लोग कैसे रियक्ट करते हैं और क्या ये लड़का वहाँ से सेफली निकल सकता था मान लो सामने लड़का नीचे गिरा, पीछे लड़की खड़ी है, लड़की के पास कैमरा नहीं है, लड़का उतर के बोले कि तुमने मुझे नीचे गिरा है, तो क्या आस पास के लोग सपोर्ट करते क्या होता यार मुझे इन दोनों कोशन क्या पांसर दो बिल्कुल भी हेट नी फिला रहा हूँ तो प्लीज यार ये चीज तो कमेंट से मतलिखना जो मेरा मेन मोटीव है मैंस्लोज के बारे में कि हमारे मैंस्लोज कितने वीकेंड या के अंदर जो हमारे मेंस के राइट अभी यार वो लखनो दीदी वाला सीन हुआ था कुछ टाइम पहले आपको याद होगा तो यार थोड़ा तो यार मोडिफिकेशन होना चीह है जैहिए अब यार आपने हेलमेट पहना हुआ होगा तो भी आपका चलान कर सकता है अब भी कहोगे भाई यार मतलब काट लो हमारा बस यार मतलब छोड़ो मत कोई भी मोका यार मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ अबब काम्टर हो यार बस यार म हुआए यार मतलब लग हो भी आपका तो यार मतलब剛åट एला भी मतलब लो